प्रथम तरल जैविक खाद बनाने का तरीका, जिसमें टोटल दस सामग्री की ज़रूरत पड़ती है और इसका वृक्षा आयुर्वेद में बहुत बेहतरीन तरीके से ज़िक्र किया गया है। ये एक ऐसा तरल जैविक खाद है जिसमें प्लांट में अगर किसी प्रकार की कोई समस्या दिखती है, ये हर एक समस्या का समाधान लाता है। अगर प्लांट की मतलब कि ग्रोथ रुक चुकी है या फिर फ्रूटिंग की समस्या, फ्लावरिंग की समस्या, प्लांट में किसी प्रकार का कोई इंसेक्टिसाइड का अटैक है या कह सकते हैं वायरस अटैक या फंगस का अटैक, तो मतलब कि हर एक समस्या का समाधान है। यहाँ तक कि रूट में भी अगर किसी पर कोई समस्या होती है, इसको भी मेंटेन करता है और इसको भी मतलब कि प्लांट को मतलब कि पूरी तरीके से प्रोटेक्ट करने का काम करता है। इस खाद का नाम है हर्बल कुनाब जल, इसका नाम है। तो चलिए इसके बनाने की विधि को देखते हैं। हर्बल कुनाब जल को बनाने के लिए इसमें दस सामग्री की ज़रूरत पड़ती है, जिसमें से गुड़ आधा के जी, मूत्र चार के जी और गोबर चार किलो, चारा पाँच के जी, धान की भूसी आधा के जी जिसे पाँच लीटर पानी में उबाल कर उसका पानी यूज़ किया गया है, छाछ आधा के जी, पानी पाँच लीटर, उड़द की दाल आधा के जी जो कल शाम को भिगा के रखा था, पानी सहित इसका उपयोग करना है, दूध और खली, नीम की खली ले सकते हैं, सरसों की खली, इसकी मात्रा आधा के जी। इन सभी को सबसे पहले मिला, टोटल दस सामग्री है, तो इन सारी सामग्री को एक बड़े से कंटेनर के, जो प्लास्टिक का कंटेनर है, इसमें ऐड करना है और फिर उसके बाद मिक्स करना है। तो चलिए इन सामग्री को ऐड करते हैं, जिसमें सबसे पहले गौमूत्र को डालना है। और ये गौमूत्र मतलब कि कितना भी पुराना हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि गौमूत्र कभी ख़राब नहीं होता। और दूसरे नंबर पर गोबर डालना है, जो गोबर है ये चार जी है और डाला है, और गौमूत्र भी चार लीटर ही डाला है, जो ये ताज़ा गोबर है। और इसमें ताज़ा गोबर जो है तो इसमें तीन करोड़ से भी ज़्यादा सूक्ष्म जीवाणु पाए जाते हैं, जो प्लांट के लिए बहुत बेहतरीन होते हैं। और तीसरे नंबर पर डालना है चारा, इसमें आप खरपतवार का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, छोटे छोटे पत्तियों को काट करके। तो आपके घर के आसपास जो भी ऐसी खरपतवार जिसका आप उपयोग में नहीं लेते हैं, जिसको गा, गाय नहीं खाती हैं, आप इन खरपतवार का उपयोग कर सकते हैं। ये इंसेक्टिसाइड की तरह काम करते हैं। और चौथे नंबर पर लेना है धान की भूसी, जो आधा के जी है, और इसको पाँच लीटर पानी में अच्छी तरीके से उबालने के बाद और इसके पानी का इस्तेमाल करना है। धान की भूसी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना है। जो ये धान की भूसी है इसमें सिलिका पाया जाता है, जो सिलिका होती है ये सीड जर्मिनेशन में बहुत बेहतरीन तरीके से हेल्प करता है, और तो और ये रूट को डेवलप करने में भी हेल्प करता है। और पाँचवें नंबर पर लेना है छाछ। जो छाछ होता है टोटल खट रस होते हैं, मतलब कि छः रस होते हैं, जिसमें से छाछ में पाँच रस पाया जाता है, जिसमें खट्टा, तीखा, कड़वा, कसैला, नमकीन। और इसमें उसके बाद छठवें नंबर पर पानी को ऐड करना है, जिसमें से पाँच लीटर पानी ऐड करना है। और सातवें नंबर पर उड़द की दाल ऐड करना है। और इसका मैं कल रात को भिगा के रखा था, आज इसका इस्तेमाल करूँगा पानी के साथ में। और आठवें नंबर पर दूध का इस्तेमाल करना है। दूध भी क्या मतलब कि एक गिलास आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और नौवें नंबर पर खली का इस्तेमाल करना है, जो आधा के जी है। ये जो खली है इसमें एन पी के की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है तथा इसमें ऑयल का भी कंटेंट ज़्यादा होता है।
और दसवें नंबर पर ऐड करना है गुड़। जो गुड़ है ये आधा के जी मैंने ऐड किया। ये भी गुड़ आप मतलब कि जो सबसे ख़राब गुड़ होता है आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। जो गुड़ होता है इसमें क्या है कि ग्लूकोज की मात्रा पाई जाती है। जो गोबर की जो सूक्ष्म जीवाणु हैं वो क्या करते हैं कि स्टार्टिंग में गुड़ से अपने कॉलोनी को बढ़ाते हैं, फिर उसके बाद जैसे गुड़ समाप्त होता है उसके बाद ये उड़द, हाँ उड़द की दाल और उसका पानी का इस्तेमाल करते हैं और अपनी कॉलोनी बढ़ाते हैं, जिस वजह से जो और भी ज़्यादा इसमें क्या है कि जीवाणु की मात्रा बढ़ती है। ओके, और इसमें लास्ट में आपको छाछ ऐड करना है। ऐड करने के बाद मिक्स करना है। इन सभी चीज़ों को लकड़ी की सहायता से अच्छी तरीके से मिक्स कर रहे हैं और जो स्पेस इसमें दिख रही है, जो इतने खाली स्पेस है, इसको पानी से पूरी तरीके से फिल कर देना है। पानी से फिल करने के बाद अच्छी तरीके से इसको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद अब इसको एयर टाइट कंटेनर एकदम टाइट बंद करना है। क्या है कि यहाँ पर अब एनारोबिक रेस्पिरेशन होगी, अवायवीय अंदर स्थिति पैदा होगी और इस वजह से किंगवन किंगवन की प्रोसेस मतलब कि कह सकते हैं, हाँ किंगवन की प्रोसेस, किंगवन की प्रोसेस अब यहाँ पर स्टार्ट होगी। ओके, तो अब क्या करना है, एयर टाइट कंटेनर इसको पैक करके ढक देना है और आपको सुबह शाम क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन इसको चलाना है। अगर आप ये चीज़ गर्मी में बनाते हैं कुनाब जल, तो क्या है कि गर्मी के मौसम में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, जिस वजह से जो कुनाब जल बनने की प्रक्रिया होती है थोड़ी जल्दी हो जाती है, जिस वजह से आप चौदह पंद्रह दिन में कुनाब जल आपका तैयार हो जाएगा। अगर आप यही चीज़ ठंड में बनाते हैं तो जो बैक्टीरिया वायरस होते हैं इनकी जो गुणन करने की जो क्षमता होती है ठंड में कम हो जाती है, जिस वजह से आपको तेईस से चौबीस दिन भी लग सकते हैं। या फिर आप ऐसा ट्राई कर सकते हैं कि इसमें जब आप इसको क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में सुबह शाम चलाएंगे तो इसमें बुलबुले आएंगे। तो जो बुलबुले हैं ये क्या है कि एक टाइम के बाद ये नहीं आना बंद हो जाएंगे। तो आप अब आप जान लीजिएगा कि आपका कुनाब जल बन के तैयार हो चुका है। तो इस तरीके से कुनाब जल रेडी होता है। तो अब चलिए इसको किस तरीके से इसका मतलब कि प्लांट में उपयोग करना है इसके बारे में समझते हैं। अगर आप नर्सरी में यूज़ करते हैं तो क्या है कि हाँ एक लीटर कुनाब जल लेना है और आपको तीस भाग पानी मतलब कि तीस लीटर पानी में इसको ऐड करना है। फिर उसके बाद आप नर्सरी के प्लांट को आप सिंचाई कर सकते हैं या फिर गमले में जो रखे प्लांट है आप उसमें सिंचाई कर सकते हैं। अगर आप इसी का मतलब कि खेत में इस्तेमाल करते हैं तो एक लीटर कुनाब जल और दस लीटर पानी इसका इस तरीके से आप उपयोग कर सकते हैं। अगर आप इस तरीके से कुनाब जल को उपयोग करते हैं तो जो प्लांट की ग्रोथ रुक चुकी है वो ग्रोथ में हेल्प करता है, ग्रोथ रेगुलेटर की तरह काम करता है। प्लांट में किसी प्रकार का कोई कीड़ों का अटैक है या फिर फंगस का अटैक है या बैक्टीरिया वायरस का किसी प्रकार का कोई भी अटैक है, ये सारे अटैक को समाप्त करता है। और अगर बात करें कि जो ग्रोथ है प्लांट की, ग्रोथ भी बहुत बेहतरीन होती है। और तो और जो फ्रूटिंग है तो उसमें फ्रूटिंग अगर जो पिछले साल आपकी जो फ्रूटिंग हुई थी प्लांट में और जो अगली बार होगी कुनाब जल प्रयोग के बाद, उसमें बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपको देखने देखने को मिलेगा। अगर बात करें रिपीटेशन की तो आप इसका 21 से 22 दिन में इसका आप रिपीट कर सकते हैं। और अगर स्टोरेज की बात की जाए तो आप इसका स्टोरेज नहीं करें तो ही सही है। अगर आपको इमरजेंसी में करना है तो आप दो या तीन दिन ही करें, क्योंकि इसमें क्या है कि जब हमने इसका इस्तेमाल मतलब कि इसमें क्यूंगन की प्रोसेस होती है, क्यूंगन की प्रोसेस के दौरान इसमें लगातार बुलबुले आते हैं। जिस दिन बुलबुले आना समाप्त हो जाते हैं तो हमने इसमें गुड़ और उड़द की दाल का उपयोग किया था तो जो इसमें जीवाणु हुए गुड़ और उड़द की दाल का उपयोग करके अपनी संख्या बढ़ाते हैं और जब गुड़ और उड़द की दाल समाप्त हो जाती है इसमें से तो इस वजह से जो इसमें बुलबुले आते हैं वो समाप्त हो जाते हैं। मतलब कि अब इसमें गुड़ और उड़द की दाल नहीं है और इसमें अब जीवाणु बहुत ज़्यादा बेहतरीन तरीके से फ्लैरिश कर चुके हैं। अब इसमें बचा नहीं है तो अब फ्लैरिश करने के लिए इसको अब इनको क्या है कि अपनी गुणन बढ़ाने के लिए अब इसमें कुछ पोषक तत्व तो है नहीं कि वो खा करके अपनी प्रजाति को बढ़ा सकें, इस जिस वजह से जो उनकी लाइफ वो धीरे धीरे समाप्त होना चालू हो जाती है। तो अगर आप लाइफ समाप्त होने से पहले इसका उपयोग करते हैं तो प्लांट ये बहुत बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलेगा। और ये प्राकृतिक तरीके से बनाया गया है जिससे प्लांट के लिए बहुत बेहतरीन हेल्प करता है। और जो अगर आप प्लांट में डालते हैं तो जो उसकी मिट्टी होती है, मिट्टी को बहुत ज़्यादा फर्टाइल बनाता है और इसमें केंचुओं की संख्या बहुत तेज़ी से बढ़ती है। और अगर आप मिट्टी को चेक करेंगे कुनाब जल प्रयोग के बाद तो जो मिट्टी है बहुत भुरभुरी हो जाती है और इसमें क्या है कि जीवाणु की संख्या लगातार बढ़ने लगती है, जिस वजह से जो प्लांट की जो ग्रोथ है और इसमें जो फ्रूटिंग और फ्लावरिंग है ये भी बहुत तेज़ी से बढ़ता है। यह कुनाब जल पूर्णतः प्राकृतिक है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई केमिकल फर्टिलाइज़र का उपयोग नहीं किया गया है। अगर इसकी एनर्जी की बात की जाए तो यह पॉजिटिव एनर्जी है जो प्लांट की ग्रोथ में बहुत बेहतरीन तरीके से हेल्प करता है। और जो केमिकल फर्टिलाइज़र है जैसे यूरिया, डीएपी, अगर आप प्लांट में इसका उपयोग करते हैं तो जो केमिकल फर्टिलाइज़र होता है इसमें निगेटिव एनर्जी होती है जो प्लांट की ग्रोथ को कम करती है या फिर प्लांट की ग्रोथ होती नहीं है। इसलिए अगर आप प्लांट में किसी भी प्रकार का कोई केमिकल फर्टिलाइज़र यूज़ करते हैं तो आप उससे बचिए और आप नेचुरल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का उपयोग करिए, जिससे जो प्लांट की ग्रोथ है ये पॉजिटिव होगी और आपकी जो सॉइल है ये भी पॉजिटिव होगी और जो प्लांट की ग्रोथ है ये बहुत ज़्यादा बेहतरीन होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।